हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको जो आज का प्रभात खबर पेपर पटना एडिशन का है उसका जानकारी दे रहा हूँ। तो तिरसठवीं BPSC मुख्य परीक्षा का परिणाम माह के अंत तक, पहले भी पेपरों में आया था कि ये 20 जुलाई तक आ जाएगी, लेकिन ये महीना के अंत में आएगी। और दूसरी बड़ी बड़ी खबर इसमें है कि छात्रों ने जो असफल अभ्यर्थी हैं चौंसठवीं BPSC प्री के, उन्होंने है जो कि SLP दायर कर दिया है। इसकी सुनवाई बुधवार को या गुरुवार को होगी। तो इसी बड़ी खबर को पूरी तरह विस्तार से जानेंगे। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो क्या है पूरा मामला, इसको देखेंगे। तो राज्य निःशक्तता आयुक्त ने तिरसठवें BPSC मुख्य परीक्षा के परिणाम पर लगी रोक को हटा दिया है और माह के अंत तक आयोग इसका रिजल्ट घोषित कर देगा। राज्य निःशक्तता आयुक्त के कोर्ट में 27 जून को हुए सुनवाई के बाद यह रोक सशर्त हटाई गई है। अपने आदेश में निःशक्तता आयुक्त डॉक्टर शिवाजी कुमार ने कहा, दिव्यांगों को मिलने वाली चार फीसदी आरक्षण में एक फीसदी के लिए ऑटिज्म, बौद्धिक दिव्यांगता, मानसिक रुग्णता के साथ बहुदिव्यांगता को शामिल किया जाना चाहिए और मनोविकार शब्द का इस्तेमाल अस्पष्टता के कारण छोड़ देना चाहिए। अन्य तीन फीसदी आरक्षण पहले की तरह अंधता, बधिरता और चलंत दिव्यांगता के लिए दिए जाते रहेंगे। कोर्ट का आदेश BPSC के साथ सामान्य प्रशासन विभाग को भी भेजा गया है और उसे अपनी नियमावली में स्पष्टता लाने के लिए कहा गया है। BPSC के परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने कहा कि निःशक्तता आयुक्त के कोर्ट द्वारा दिए गए आदेश पर विचार किया जा रहा है। स्थगन आदेश हटने के कारण अब तिरसठवीं BPSC मुख्य परीक्षा का परिणाम 20 से 25 जुलाई तक आ जाने की संभावना है। और क्या, क्या है उसके बाद है BPSC कर रहा चौंसठवीं मुख्य परीक्षा लेने की तैयारी। तो हाई कोर्ट द्वारा सोमवार को चौंसठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा के रिजल्ट को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज करने के बाद BPSC 12 जुलाई से मुख्य परीक्षा के संचालन की तैयारी में जुट गया है। वहीं असफल परीक्षार्थियों ने हाई कोर्ट में मामले में एलपीए याचिका दायर की है। इसकी सुनवाई बुधवार या गुरुवार को होने की संभावना है। BPSC के परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने कहा कि चौंसठवीं मुख्य परीक्षा की तैयारी पूरी हो चुकी है। इसके लिए उनतीस सेंटर बनाए गए हैं और लगभग उन्नीस हज़ार छात्र शामिल होंगे। एलपीए के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि कोर्ट का जैसा निर्णय आएगा उसके अनुरूप हम काम करेंगे। तो ये बड़ी खबर ये है कि तिरसठवीं BPSC का मेंस का रिजल्ट तो माह में आएगा, इस माह के अंत में, लेकिन छात्रों ने है जो कि SLP दायर कर दी है और इसका सुनवाई है जो कि आज भी हो सकता है और कल भी हो सकता है, क्योंकि अभी उनको फैसला देना पड़ेगा, क्योंकि बारह जुलाई से एग्ज़ाम है। तो निश्चित रूप से या तो केस डिसमिस कर दिया जाएगा फिर से, और नहीं तो फिर रोक लगाई जाएगी कि नहीं ये गलत हुआ है और पहली बेंच की जो फैसला आया है वो गलत है। तो निश्चित रूप से ये दिन का इंतज़ार रहेगा, क्योंकि कोर्ट कुछ न कुछ है जो कि करना पड़ेगा कोर्ट को, या तो डिसमिस है नहीं तो, क्योंकि कम समय है और सुनवाई निश्चित रूप से इसीलिए आज या कल हो सकती है SLP में। तो पर अभी भी असफल अभ्यर्थियों द्वारा ये प्रयास जो कि छोड़ा नहीं गया है। और पहले बताया क्योंकि जिस तरह से एक सिरे से जो नकार दिया गया अभ्यर्थियों के पक्ष को, वो काफ़ी दुखद है, क्योंकि कम से कम तो मेंस में तो ज़रूर रोकनी लगनी चाहिए थी, लेकिन नहीं लगी, क्योंकि BPSC परीक्षा की तैयारी पूरी कर चुका है और कोर्ट ने कहा कि विशेषज्ञों के जवाब सारे सही हैं, तो इसीलिए मेंस पर रोक नहीं लगी। तो उम्मीद है कि SLP में कुछ है जो कि अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला आ सकता है। हालांकि अगर पुराने रिकॉर्ड, ट्रैक रिकॉर्ड को देखा जाए तो केस डिसमिस होने के ज़्यादा चांस हैं, लेकिन अगर नए सिरे से कहा जाए तो हो सकता है कि कुछ सुनवाई हो, क्योंकि अभी भी अभ्यर्थियों ने हार नहीं मानी है, असफल अभ्यर्थियों ने। और उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि अब इसके बाद जो अगली प्रोसेस है उसके बाद सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे, चाहे मेंस परीक्षा क्यों ना हो जाए। तो निश्चित रूप से ये प्रयास सराहनीय है। और एक चीज़ इन्होंने बार-बार कहा, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अभी क्योंकि न्याय प्रक्रिया लंबी होती है, सिंगल बेंच में कई बार हार होती है और डबल बेंच में कई बार जीत जाते हैं, तो इसीलिए इन्होंने SLP है जो कि दायर कर दिया है। अब देखना है कि क्या आज और कल में फैसला आता है, इसका इंतज़ार रहेगा। तो इसी बड़ी खबर के साथ धन्यवाद।